नमस्कार आज तक AI के राशिफल स्पेशल शो में आपका स्वागत है कारिक्रम में हम आपको बताएंगे कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा और किन मामलों में आपको सामधानी बरतने की जरूरत है राशियों के बारे में हम इस वीडियो में विस्तार से बात करेंगे शुरू करते हैं आज का कारिक्रम राशिफल में सबसे पहले मेश राशी की बात करेंगे आप सीखने की कोशिश बनाए रखेंगे और परीक्षा प्रतियोगिता में शामिल होंगे आप स्मार्ट वर्किंग बढ़ाएंगे और श्रेष्ट प्रयासों से सभी को आकर्शित करेंगे इस राशी के लोगों को दोस्तों का सहयोग मिलेगा आवशक कार्यों को समय से पूरा तरने का प्रयास करेंगे तीन, आठ और नौ आपके लिए लखी नंबर है आज रस्ट कलर आपके लिए शुब है मेश के बाद वरिश राशी की और बढ़ते हैं जरूरी कामों में नियंतरन बनाये रखने की कोशिश करेंगे निजी मामलों पर फोकस बनाये रखेंगे वरिश राशी वालों का व्यापार भैतर बना रहेगा आप भावनात्मक मामलों में धैर्य रखेंगे और जल्दबाजी में कोई निरणय ना ले इस राशी के लोगों के लिए 6 और 8 लखी नंबर है नीला रंग आपके लिए शुब है द्रिश राशी के बाद मिथुन राशी के बारे में बताएंगे संपर्क का दाइरा बढ़ा होगा और सभी से समवाद बढ़ाने का प्रयास करेंगे आप करियर और कारोबार में अच्छा प्रदर्शन करेंगे मिथुन राशी वालों के परिवार में हर्श और उत्साह रहेगा आप आविशब कारियों में तेजी लाएंगे तीन और पाँच आज आपके शुब अंख है समुदरी रंग आपके लिए शुब होगा मिथुन के बाद कर्क राशी का नंबर आता है आपके आसपास खुशियां बढ़ेंगी और परिजनों से तालमेल बनाए रखेंगे महत्वपूर्ण लोगों से भेट करने का मौका मिलेगा इस राशी के लोगों का वानी और व्यवहार बहतर होगा आत्म विश्वास से आगे बढ़ेंगे और संबंधियों का सहियोग पाएंगे कर्क राशी वालों के लिए दो और छे शुब अंख है आज मून स्टोन जैसा कलर आपके लिए लखी होगा कारेकरम में अब हम आपको सिंग राशी के बारे में बताएंगे आप महत्वपूर्ण लक्षों को प्राप करेंगे उम्मीद से अच्छा प्रदर्शन पाएंगे और चारों और शुबता का संचार रहेगा सिंग राशी वालों के सुखद यात्रा के संकेत है और उन्हें शुब सूचना मिल सकती है आप अनेक रचनात्मक कारियों में तेजी लाएंगे इस राशी के लोगों का कार्य व्यापार भैतर होगा और जीवन में हर्ष आनंद बना रहेगा एक और नौ आपके लखी नंबर है नीला रंग आपके लिए शुब है सिंग के बाद अब कन्या राशी की बारी है आर्थिक गतिविधियों में सतर्कता और फोकस बनाए रखें इस राशी के लोग नीती और नियोंगों का पालन करेंगे आप संबंधियों का सम्मान करेंगे और संसकारों को बढ़ावा देंगे करीबियों से सलाह लेंगे आपकी विदेश यात्रा संभव है कन्या राशी वाले सूजबूच से आगे बढ़ते रहें और भूनों को नजर अंदाज करें पांच और आठ आपके लिए शुब अंक है लीफ जैसा कलर आपके लिए लखी होगा अब बारी तुला राशी की तुला राशी वाले अपनों को खुश रखने का प्रयास करेंगे संबंधों में आप सरल बने रहेंगे इस राशी वालों के करियर और कारोबार में बढ़ोतरी होगी आपको दोस्तों का साथ मिलेगा आपकी जीवन शैली भी समवरेगी तुला राशी वालों का व्यक्तित्व प्रभावी रहेगा और आप सबसे मेल जोल बना कर रखेंगे आपकी सेहत में सुधार होगा और आप बड़ी सोच बनाए रखेंगे पाँच और आठ अंग आपके लिए लखी होगे रॉयल ब्लू कलर आपके लिए शुब होगा तुला के बाद ग्रिश्चिक राशी वालों का राशिफल जानते हैं आप कामकाज में फोकस बनाए रखेंगे पद और प्रतिष्ठा में इजाफा होगा आपके चारों और शुपता का संचार रहीगा इस राशी वालों को आज शुब सूचना मिलेगी आप सबको साथ लेकर चलेंगे आप आज कम दूरी की यात्रा कर सकते हैं रिष्टे आपके पक्ष में बने रहेंगे और आपका मनोबर बढ़ा हुआ रहेगा तीन नंबर आपके लिए शुब हो सकता है डार्ट चॉकलेट कलर आपके लिए लखी रहेगा अब चलते हैं धनूराशी की तरफ धनूराशी वालों के जीवन से रुकावते दूर होंगी आप चर्चाओं में शामिल होंगे पेशेवर मामले आपके पक्ष में बने रहेंगे इस राशी वाले तीर्थ यात्रा पर जा सकते हैं आपका आत्मविश्वास बढ़ा हुआ रहेगा आप समाज सेवा से जुड़े रहेंगे आपके आपसी मतभेत भीद दूर होंगे छे और नौ अंक आपके लिए लखी रहेंगे पीला रंग आपके लिए शुब होगा राशिफल में अब मकर राषी पर चर्चा करेंगे मकर राशी वाले भावनाओं पर नियंत्रन बढ़ाएंगे आपके लिए सला है कि आप किसी भी अनजान पर भरोसा ना करें परिवार वालों से आपके अच्छे संबंध बने रहेंगे इस राशी वाले स्वभाव से विनम्र बने रहेंगे आप सेहत की अंदेखी ना करें समय सीमा का ध्यान रखे और परिवार वालों से सलाह ले आठ नमबर आपके लिए शुब होगा बैंगनी रंग आपके लिए लखी हो सकता है अब बढ़ेंगे कुम्भ राशी की ओर कुम्भ राशी वाले कामकाज में निरंतर्ता और अनुशासन रखेंगे आपको शुब प्रस्ताव मिलेंगे व्यापार में भी लाब होगा इस राशी वाले अपने लक्षों के प्रती समर्पित रहेंगे आप जोखिम उठाने की सोच रखेंगे कुम्भ राशी वालों के प्रेम संबंदों में सुधार होगा आप परिवार के संग अच्छा समय बिताएंगे चार और साथ अंग आपके लिए लकी रहेंगे नीला रंग आपके लिए शुब रहेगा शो के आखर में मीन राशी वालों की बात होगी नीम राशी वाले कार्यों में गती बनाए रखेंगे आपके रूटीन में सुधार होगा और संबंधों को मजबूती मिलेगी इस राशी वाले जोखिम लेने से बचें आप कोई भी काम जल्दबाजी में ना करें आज आपके घर रिष्टेदार आ सकते हैं मीन राशी वालों का मनोबल बढ़ा हुआ रहेगा और आप सुख सुविधाओं पर ध्यान देंगे एक और पाँच अंग आपके लिए शुब रहेंगे फिरोजी रंग आपके लिए लखी हो सकता है आज तक AI के राशीफल स्पेशल शो में फिलहाल इतना ही किसी तरह आपके राशीओं का हाल लेकर हम फिर हाजर होंगे मिलते हैं अगले एपिसोड में तब तक आप बने रहें हमारे साथ आपका दिन शुब हो